Stock Market की ट्रेडिंग की Astrology बिल्कुल मॉडर्न वे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Stock Market की ट्रेडिंग में Pisces Ascendant वाले अपने ट्रेड्स को कितना जुडिशियसली चूज करते हैं और उन्हें क्या क्या करना चाहिए अपने ट्रेडिंग के की स्किल को बेटर बनाने के लिए। आपके हॉरोस्कोप से आपके वर्किंग स्टाइल, थीम और Stock Market से रिलेटेड एस्पेक्ट्स को डिकोड करके हम आपको ये बताते हैं कि किन किन स्टेप्स को फॉलो करके आप Stock Market से पैसा कमाने की प्रोबेबिलिटी कई गुना बढ़ा सकते हैं। इसके लिए अगर मुझे कंटैक्ट करना है तो nine eight seven eight nine zero four three four seven पर या तो फ़ोन करें या फिर व्हाट्सएप। बिजी होने के कारण अगर फ़ोन ना उठा पाऊँ तो व्हाट्सएप मैसेज करें, मैं या मेरी टीम में से कोई ना कोई अवश्य रिस्पॉन्ड करेगा। अगर आप Stock Market में अपने ट्रेड्स को जुडिशियसली चूज करेंगे तो प्रॉफिटेबिलिटी के चांसेस बढ़ेंगे। जुडिशियस वे में नहीं चलेंगे तो आपके Stock Market Trading में नुकसान होने के चांसेस बढ़ेंगे। वीनस की पोजीशन को आपके हॉरोस्कोप में देखकर हम ये बता सकते हैं कि आप अपने ट्रेड्स में कितने जुडिशियस हैं। सभी बारह हाउसेस में वीनस की प्लेसमेंट आपकी Judicious स्किल्स पर क्या इंपैक्ट करती है Stock Market की ट्रेडिंग में, वो इस वीडियो में बताऊंगा। क्योंकि बारह डिफरेंट हाउसेस में प्लेसमेंट के बारे में बता रहा हूं तो एक ही वीडियो में तो थोड़ा ब्रीफ में बताऊंगा। Pisces Ascendant में वीनस फर्स्ट हाउस में, वीनस पाइसेस में, और ये वीनस का पोजीशन ऑफ एग्जॉल्टेशन है। आप अपने ट्रेड्स में जुडिशियस तो हैं, लेकिन कभी-कभी आपका अपने ऊपर विश्वास थोड़ा डामाडोल हो जा हो सकता है। इस कारण ट्रेड्स के बीच में ही डिमोटिवेटेड होकर अपने ट्रेड्स को चेंज करते रहेंगे। आपके लिए बेटर ये होगा कि ऐसे ट्रेड्स लें जिनमें प्रॉफिट और लॉस एक सीमित दायरे में ही होते हैं, जैसे कि बुल कॉल स्प्रेड या बियर पुट स्प्रेड। इनमें आपकी बढ़िया करने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी हाई रहेगी। Pisces Ascendant में वीनस सेकंड हाउस में। Stock Market Trading में एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है अपने फियर को मैनेज करना। आपको इस एस्पेक्ट पर काम करते रहना होगा अगर आपने Stock Market Trading से पैसा कमाना है। फियर फैक्टर के कारण अगर आप अपने प्रॉफिट या स्टॉप लॉस टारगेट को जल्दी जल्दी बदलते रहेंगे तो फिर एक ग्रूव में सेटल नहीं हो पाएंगे। हेजिंग टेक्निक सीखिए। हेजिंग का यूज़ आपके इस फियर फैक्टर को काफ़ी कम कर देगा। Pisces Ascendant में वीनस थर्ड हाउस में। आप में एक बहुत ही पावरफुल क्वालिटी है जो आपको एक अच्छा स्टॉक ट्रेडर बनने में हेल्प करेगी। वह है अपने ट्रेडिंग टारगेट्स को अचीव करने के लिए एक डिसिप्लिन तरीके से डटे रहना। लेकिन टारगेट सेटिंग पर अगर थोड़ा का, काम कर लेंगे तो इस क्वालिटी का पूरा लाभ उठा पाएंगे। टारगेट तो वैसे कई एक्सपर्ट्स भी बताते हैं। अगर आपको लगता है कि किसी एक्सपर्ट की ओपिनियन ठीक है या आपके ट्रेडिंग स्टाइल को सूट करती है तो ऑब्जेक्टिव्स आप उस एक्सपर्ट के सेट किए हुए फॉलो कर सकते हैं, लाभ मिलेगा। Pisces Ascendant में वीनस फोर्थ हाउस में। आप एक स्मार्ट ट्रेडर हैं, शार्प माइंड है आपका और स्पेकुलेटर भी आप अच्छे हैं। कई बार कुछ ऐसे ट्रेड्स में सक्सेस भी मिलेगी और वो ट्रेड सिर्फ आपकी गट फील पर बेस्ड होंगे। छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव सेट करें दोनों तरह के, प्रॉफिट्स के भी और स्टॉप लॉस के भी।
जैसे ही डिजायर्ड प्रॉफिट आ जाए या स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाए तो फिर थोड़ा वेट करके ही दोबारा ट्रेड करें, नहीं तो डिसिप्लिन नहीं रहेगा ट्रेड्स में। अगर हॉरोस्कोप में बाकी प्लैनेट्स की प्लेसमेंट ठीक है तो आप एक अच्छे डे ट्रेडर भी हो सकते हैं। अपनी गट फील पर यकीन रखिए और अगर Stock Market में लंबा चलना है तो गट फील को अपने ट्रेड्स में अप्लाई करने का एक डिसिप्लिन्ड मेथड लाइए, नहीं तो मुश्किल में पड़ सकते हैं। Pisces Ascendants में असेंडेंट में वीनस फिफ्थ हाउस में Stock Market में उतार चढ़ाव से जो अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं पैसा कमाने की, उसका पूरा लाभ आप नहीं उठा पाएंगे अगर Stock Market की फ्लक्चुएशंस के रीजंस को अच्छे से नहीं समझेंगे। आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि Stock Market में मूवमेंट्स क्यों होती हैं और डिफरेंट एक्सटर्नल इवेंट्स के कारण हिस्टोरिकली क्या इंपैक्ट्स रहे हैं प्राइस मूवमेंट्स पर, इस पर एजुकेशन लें। ऐसा करने से आपकी ट्रेडिंग स्किल्स में सुधार आएगा। एक और बात, प्रॉफिट टारगेट भी बड़े रखें और स्टॉप लॉस ट्रिगर्स भी वाइड रखें। रोज़ रोज़ ट्रेड्स ना करें, नहीं तो सेटल नहीं हो पाएंगे। कम ट्रेड्स बड़ा प्रॉफिट, ये आपको सूट करेगा। Pisces Ascendant में वीनस सिक्स्थ हाउस में एक पीसफुल एनवायरनमेंट चाहिए आपको, तभी आप Stock Market में Judiciously ट्रेडिंग कर पाएंगे। टारगेट सेटिंग में इश्यूज आ सकते हैं, थोड़ा कंफ्यूज भी रह सकते हैं अपने टारगेट्स को सेट करने वक्त। किसी एक्सपर्ट की एडवाइस लेकर ही अपने ट्रेड्स के टारगेट सेट करें। लेकिन एक क्लैरिफिकेशन ये है कि मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि आप ट्रेडिंग ही ना करें। आपके ओवरऑल हॉरोस्कोप को देखकर आपकी स्ट्रेंथ्स को पता चलाया जा सकता है और ये भी पता लगाया जा सकता है कि कौन-कौन सी स्ट्रेटजीज आपके टेम्परामेंट को सूट करेगी। Pisces Ascendant में वीनस सेवन्थ हाउस में एक अच्छे ट्रेडर बनने के सारे गुण हैं आप में, लेकिन एक वीकनेस भी है। अपने ट्रेड्स बार बार बदलने की टेंडेंसी हो सकती है आप में। आप एक ट्रेड में एंटर करेंगे, फिर कोई दूसरा ट्रेड अट्रैक्ट करे, करेगा और पहला बंद करके दूसरे में एंटर करेंगे। सरकार भी टैक्सेस के थ्रू कमाएगी, एक्सचेंज भी अपनी फ़ी ले जाएगी और ब्रोकर को तो ब्रोकरेज बनेगी ही। अगर ऐसी टेंडेंसी आप में है तो ट्रेडिंग स्टाइल पर थोड़ा काम करना पड़ेगा। एक ऐसा ट्रेडिंग स्टाइल अपनाना होगा जिसमें ट्रेडिंग ऑब्जेक्टिव्स पहले से ही सेट हो और स्ट्रेटजीज भी ऐसी हो कि आपको बार बार ट्रेड में चेंजेस ना करने पड़े। Pisces Ascendant में वीनस एट्थ हाउस में, अपनी ही साइन में वीनस, सक्सेस किसी एक्सपर्ट को फॉलो करके लिखी है। आपके मर्करी की पोजीशन देखकर आपका बेस्ट सूटेड ट्रेडिंग स्टाइल पता लगाया जा सकता है और उस ट्रेडिंग स्टाइल में जिस भी Stock Market एक्सपर्ट की एक्सपर्टीज सबसे अधिक हो उसे फॉलो करें। पहले पेपर पर ट्रेडिंग करके देख लें और अगर प्रॉफिट हो जाए और कॉन्फिडेंस बन जाए तो रियल ट्रेड लें। थोड़ा प्रिकॉशंस लेकर ही ट्रेड करें। Pisces Ascendant में वीनस नाइन्थ हाउस में आप एक ब्रेव ट्रेडर हैं, लेकिन वीनस की प्लेसमेंट नाइन्थ हाउस में होने से कुछ हिडन फियर्स आपको पीछे की तरफ भी धकेलेंगे। Main reason unrealistic target setting हो सकता है, इस बात का ध्यान रखें। सिंपल ऑप्शन स्ट्रेटजीज जिनमें profit and loss targets inbuilt हैं वो ट्राई करके देखें, आपको सूट कर सकती हैं। Pisces Ascendant में वीनस टेंथ हाउस में आप एक बार जब किसी ट्रेड में एंटर कर जाते हैं तो उस पर स्टिक करते हैं बिना किसी बात की परवाह किए, लेकिन आप जो भी ट्रेड लें उसे लेने से पहले या तो पेपर पर लिख लें या फिर एक्सेल शीट हर ट्रेड का बनाकर चलें। समय समय पर Stock Market Trading के ट्रेनिंग कोर्सेज करते रहिए या बुक्स पढ़ते रहिए, लाभ मिलेगा। Pisces Ascendant में वीनस इलेवेंथ हाउस में अपने सिलेक्टेड स्टॉक्स या ट्रेडिंग इंस्ट्रूमेंट्स का दायरा छोटा रखें और उसी में बड़े बड़े ट्रेड्स करें। फॉर एग्जांपल, कुछ लोग सिर्फ Nifty या Bank Nifty में ही ट्रेड करते हैं या फिर कोई एक दो स्टॉक्स में। Instead of splitting your trades, एक या दो ट्रेडिंग इंस्ट्रूमेंट्स में ही ट्रेड करें, लाभ मिलेगा। Pisces Ascendant में वीनस ट्वेल्थ हाउस में अगर ट्रेडिंग करते समय टारगेट ठीक से सेट करके नहीं चलेंगे तो आपको बड़े नुकसान हो सकते हैं। कंजर्वेटिव Trading Strategies चूज करें जिनमें ऑब्जेक्टिव्स पहले से ही सेट होते हैं, जैसे कि बुल कॉल स्प्रेड या बियर पुट स्प्रेड, प्रॉफिट भी लिमिटेड और लॉस भी लिमिटेड। आपके हॉरोस्कोप के कंप्लीट एनालिसिस बेसिस पर आपको हम ये बता सकते हैं कि आप किस स्टाइल से ट्रेड करें और किस तरह की स्ट्रेटजीज के साथ जो आपको एस्ट्रोलॉजिकली बेस्ट सूट कर सकती हैं। एस्ट्रोलॉजिकल बैलेंस शीट बनाकर हम एक एक प्लैनेट के बैलेंस शीट स्कोर के हिसाब से ये करते हैं। क्योंकि Stock Market एक रेगुलेटेड फील्ड है तो यहाँ एक स्टैट्यूटरी क्लैरिफिकेशन ये दे रहा हूँ कि हम किसी भी तरह के टिप्स प्रोवाइड नहीं करते। हम सिर्फ ये बताते हैं कि आपको Stock Market Trading का कौन सा स्टाइल या स्ट्रेटजी सूट करेंगी आपके हॉरोस्कोप के बेसिस पर। आप ड्यू डिलीजेंस के साथ ही Stock Market में ट्रेड करें। मेरा नाम Kujnish Vashisht है। आप मुझे nine eight seven eight nine zero four three four seven पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या व्हाट्सएप मैसेज भी कर सकते हैं। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।